सो हेलो प्यारे बच्चों, फिर से आप सबका स्वागत है आपका हमारे इस चैनल learn and share पे। तो फिर से आ गए आपके jeetu bhaiya एक और नया लेसन लेकर के, और आज के लेसन में सीरियसली आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। अगर मैं आप लोगों से क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन पूछूं कि क्या एक चूहा एक बिल्ली को उठा सकता है, या मेरे जैसा, मेरे जैसे किसी बंदे को आप में से कोई पतला दुबला बंदा उठा सकता है, या किसी मोटे से सू-, सुमो रेसलर को जो है मेरे जैसा, मेरे जैसा कोई बंदा उठा सकता है क्या? सुमो रेसलर होता है ना जापान के अंदर, वो मोटे मोटे उससे, उसको अगर मैं उठाने की कोशिश करूँ तो क्या उठा सकता हूँ क्या? तो आज इस क्वेश्चन का आंसर अपन जानने की कोशिश करेंगे। या अगर मैं आपको बोलूँगा यार एक हाथी को उठाना है, चलो सुमो पहलवान को छोड़ो, आपको नहीं पता होगा, अगर मैं आपको कहूँ कि आप एक हाथी को भी उठा सकते हो तो सुन के कितना अजीब सा लगता है कि हम जैसे लोग हाथी को कैसे उठाएंगे, ठीक है। हम हाथी जैसी बहुत बड़ी चीज़ को भी उठा सकते हैं। तो आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात कर रहे, करने वाले हैं। उससे पहले मैं बता दूं, हम पढ़ रहे हैं गति के नियम, laws of motion, chapter number fifth NCERT का, और ये हमारा इसका लेसन नंबर सात, मतलब इसका सातवां पार्ट है, ठीक है। इससे पहले हमने छह पार्ट के बारे में बात कर ली है, आज हम सातवां पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं। और आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक, जैसा मैंने आपको बोला हाथी को उठाने की बात चलने वाली है। तो आप सबको दिख रहा होगा कि सामने एक बहुत अच्छी सी क्रेन आप सबको दिख रही होगी, ठीक है। और ये क्रेन जो है एक्चुअली हमारे इस बहुत बड़े ब्लॉक को, जिसमें लिखा है घिरनी से होकर जुड़े ब्लॉकों की गति, इसको उठा करके, इसको होल्ड करके पकड़े हुए है ताकि ये नीचे नहीं गिर जाए। तो आज एक्चुअली हम इस तरीके की जो घिरनियाँ होती है, जो पुलीज होती है, जिसको अपन बोलते हैं पुली, उसके बारे में आज बात करने वाले हैं, Pulley-block System के बारे में। अच्छा, NCERT में देखोगे तो डायरेक्टली इसके लिए कोई थ्योरी वाला पार्ट नहीं दे रखा, लेकिन पीछे देखोगे तो एक दो क्वेश्चन मिल जाएंगे और एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन डेफिनेटली आते हैं, ठीक है। तो आज हम इस क्लास के अंदर उन्हीं पुली सिस्टम्स के बारे में बात करने वाले हैं, कैसे आप लोग एक हाथी को उठाने वाले हो वो अपन आज बात करेंगे, ठीक है। चलो देखो, तो उससे पहले देखो मैंने कुछ जीआईएफ डाले हैं। तो ये एक बच्चा है और ये बच्चा जो है इसने बहुत अच्छा सिस्टम बनाया है। वो सिस्टम ये है कि जैसे ये पैडल चलाता है साइकिल के, तो ऑटोमेटिकली इसकी साइकिल के साथ साथ ही ऊपर चला जाता है। कितना इनोवेटिव और कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ है, ठीक है। तो ये सबका सब जो है वो पुली के थ्रू होने वाला हो रहा है, जो ऊपर की तरफ भी पुलियां लगी हुई है और इसके नीचे की तरफ इस साइकिल जैसे जैसे घुमाता है तो वो पुली के थ्रू ऊपर चढ़ता जाता है, ठीक है। एक और जीआईएफ मैंने आप लोगों के लिए डाला है, वो ये है, ये आदमी जो है खुद को उठाने की कोशिश कर रहा है, उठा भी लेगा लेकिन बेचारा बैलेंस नहीं बना पाएगा और देखो गिर जाएगा। ये गिरा, लेकिन अगर ये तरीके से खड़ा होता है या कोई ऐसी अच्छी चीज़ लेता जिसमें आराम से अपने आप को खड़ा कर सके, बैलेंस कर सके, तो ये कंफर्म से अपने आप को इस पुली के थ्रू उठा लेता। मतलब आप खुद भी अपने आप को उठा सकते हो पुली का यूज करके, ठीक है। कैन यू इमेजिन, सिर्फ आप अपने हाथों की ताकत का यूज करके खुद को पुली के जरिए उठा सकते हो, तो फिर तो यार आप हाथी को भी उठा सकते हो, बट उसके लिए एक पुली नहीं, बहुत सारी पुली चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। तो आज का अपन टॉपिक स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है हमारा Pulley-block System, ठीक है। घिरनी-ब्लॉक System के बारे में बात करेंगे। पुराने जमानों में आप लोगों ने देखा होगा कुएं से पानी भरने के लिए अपन घिरनी का उपयोग करते थे। आज भी गांव में घिरनियाँ लगी होती है कुएं में, आपके गांव में भी कहीं ना कहीं लगी होगी। जो बच्चे ग्रामीण क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं उनके यहाँ पे भी ये घिरनियाँ लगी होंगी, ठीक है ना। इसके अलावा आजकल ऑलमोस्ट हर मशीनरी के अंदर, हर दूसरी मशीनरी के अंदर आपको घिरनियाँ मिलेगी, ठीक है। हर दूसरी मशीनरी के अंदर ऑलमोस्ट हर मशीनरी जो है वो घिरनियों से बनी है। जैसा अभी मैंने आपको बताया ना, वो कैसे वेट उठा रही थी, वेट उठाने वाली जो मशीन थी वो कैसे आपकी घिरनी यूज़ कर रही थी। इंडस्ट्रियल लेवल पे तो बहुत सारी ऐसी मशीन्स होती हैं जिसमें घिरनियाँ लगी होती हैं। तो आज हम उस घिरनी के बारे में बात करने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं हमारा लेसन। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे यहाँ पे हमारे सिलेबस में हमें एक ही प्रकार, वैसे तो दो प्रकार की घिरनियाँ होती है, लेकिन हमें सिलेबस में सिर्फ एक ही प्रकार की मिलेगी। हम जो घिरनी लेके चल रहे हैं, हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि वो घिरनी पूरी तरीके से घर्षणहीन है। घर्षणहीन का मतलब कि भाई, अच्छा इससे पहले मैं आपको बता दूं कि होती क्या है घिरनी। तो बेटा कुछ नहीं है, इस तरीके से अपन एक चक्रा बना रखा है, ठीक है ना। थोड़ा सा आपको विजुअलाइज करा देते हैं। इस तरीके से चक्रा है और चक्रा कुछ सिलेंडर शेप का बना रखा है ना, ऐसा कुछ। आ, देखो आप, कुछ इस तरीके का एक सिलेंडर है, ठीक है। और सिलेंडर पे यहाँ पे तो बड़े वाले उस और लंबे लंबे वो लगा दिए, सिलेंडर लगा दिए, और इसके ऊपर अपन ने रस्सी को लटका दिया, ठीक है, इस तरीके से कुछ, और उसके ऊपर रस्सी लटकी हुई है, ठीक है। आई होप आप मेरी बात समझ गए होंगे। जैसे वो धागे वागे की रस्सी आती है ना, जिसपे धागा लिपटा हुआ होता है, ठीक है, तो वैसे ही कुछ है। इसी के बारे में अपन बात करने वाले हैं। लेकिन हमने जैसा बोला कि हमारे सिलेबस में हम ऐसा मान के चलेंगे कि ये जो हमारी घिरनी है ये पूरी तरीके से घर्षणहीन है। मतलब अगर इसके ऊपर रस्सी ऊपर नीचे जाएगी तो उस केस में ये रस्सी के ऊपर कोई भी घर्षण उत्पन्न नहीं करेगा, ठीक है। इसे हम बोलते हैं आदर्श घिरनी, यानी हमारी आइडल पुली। हमारे सिलेबस में जो है वो हमारे पास आदर्श पुली है, यानी आदर्श घिरनी है। आदर्श घिरनी को इंग्लिश में बोलते हैं आइडल, आइडियल पुली, ठीक है, आइडल पुली बोलते हैं अपन, आइडियल पुली बोलते हैं। तो अब आइडियल पुली के अंदर क्या-क्या होना चाहिए? पहला तो घर्षणहीन होनी चाहिए, उसका कोई भी खुद का घर्षण नहीं होगा, तो पहली चीज कि वो घर्षण रहित हो, पहला तो वो घर्षण रहित होनी चाहिए, घर्षणहीन होनी चाहिए। दूसरी चीज, उसका द्रव्यमान नहीं होना चाहिए, वो द्रव्यमानहीन होनी चाहिए, ठीक है। द्रव्यमान हम उसका नहीं लेते, वस्तु के सापेक्ष उसका द्रव्यमान बहुत कम होगा, इसलिए उसको हम द्रव्यमानहीन मान के चलेंगे, ठीक है। तीसरी चीज, हमारी जो घिरनी होगी, हम जो क्वेश्चंस करेंगे उसमें हमारी घिरनी स्टेशनरी होगी, गति नहीं करेगी। कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे कंपटीशन के अंदर जिसमें घिरनी भी हमारी गति कर रही होगी, ठीक है ना, घिरनी भी साथ के साथ ऊपर चल रही होगी। यहाँ पे मैं ऐसा मान के चलेंगे कि हमारी घिरनी जो है, जिसको अपन कुछ इस तरीके से बनाने वाले हैं, वो एक रिजिड सरफेस से अटैच है इस तरीके से, और इस पे इस तरीके से दो रस्सियां लटक रही है इस तरीके से। तो यहाँ पे रिजिड सरफेस से अटैच यानी किसी दृढ़ सतह से बंधी हुई है, यानी वो गति नहीं कर रही है। कुछ केसेस में घिरनी को हम गति भी करा सकते हैं, ठीक है। घिरनी को हम गति कराएंगे तो क्या होगा, कुछ क्वेश्चंस अगर हो सका तो मैं पक्का बताऊंगा, लेकिन इस वीडियो लेसन्स में नहीं, अपन बात नहीं करेंगे इसके बारे में। हम ऐसा मान के चलेंगे कि हमारी जो घिरनी है वो क्या है, किसी दृढ़ पिंड से जुड़ी हुई है, वो गति नहीं कर रही, ठीक है। तो जो हमारी घिरनी है वो दृढ़ पिंड से अटैच है, वो गति नहीं कर रही, दृढ़ सतह से अटैच है, अटैच मतलब जुड़ी है। ये सारी बातों का अपन ध्यान रखेंगे, ठीक है। लेकिन रियलिटी में जो प्रैक्टिकल पुलीज होती है उसमें ये चीज़ें एप्लीकेबल नहीं होती। पहला तो उसका कुछ ना कुछ घर्षण होता है, ठीक है। दूसरा उसका कुछ ना कुछ द्रव्यमान भी होगा, ऑब्वियस ही बात है। तीसरा वो गति भी कर सकती होगी, ठीक है। गति करने वाले क्वेश्चंस आपको आपके कंपटीशन में ज़रूर मिलेंगे। यहाँ पे अपन सिर्फ स्टेशनरी पुलिस के बारे में बात करेंगे जो कि रुकी हुई है, ठीक है। लेकिन अगर वस्तु बहुत भारी है तो उस केस में हम उस जो भी हम घिरनी ले रहे हैं ना, जो पुली ले रहे हैं, उसके द्रव्यमान को निगलेक्ट कर सकते हैं, उसको नगण्य मान सकते हैं, ठीक है। फिर अपन इन दोनों केसेस को अगर निगलेक्ट कर दें, मतलब क्योंकि पुली बहुत छोटी सी हो मान लो और उससे बहुत बड़ी वस्तु उठाई जा रही हो, तो उस केस में हमारी जो ये दोनों कंडीशन है वो एक प्रैक्टिकल पुली पे भी लगाई जा सकती है, ठीक है। मतलब वो वही बहुत बहुत ज़्यादा चिकनी सी है तो बोल दिया अपन ने घर्षण रहित है, पूरी तरीके से जीरो नहीं घर्षण, लेकिन हम बोल देते हैं कि अभी उसके अंदर ना के बराबर घर्षण है। दूसरी चीज़, वो जिन वस्तुओं को उठा रही है उसके सापेक्ष उसका बहुत कम द्रव्यमान, मान लो कि एक पचास किलो की चीज़ को उठा रही है और उसका खुद का द्रव्यमान मान लो सौ ग्राम के आसपास है, तो बहुत बड़ी बात नहीं, उस केस में ये कंस्ट्रेंट भी लग जाएगा। लेकिन ये सिर्फ आइडल यानी हमारी आदर्श घिरनी के लिए, प्रैक्टिकल जो हमारी घिरनियाँ होती है उसमें थोड़ा सा इन चीज़ों को अपन नगण्य बोल सकते हैं, लेकिन होती नहीं है, ठीक है। आई होप इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी। तो एक तो हमारी आदर्श घिरनी और दूसरी हमारी प्रैक्टिकल घिरनियाँ, प्रैक्टिकल पुलिस जो हम हमारी डेली लाइफ में यूज करते हैं, ठीक है। तो आज अपन इसी के बारे में बात करने वाले हैं। अभी आगे चलूं उससे पहले मैं आपको कुछ और बातें भी बता देता हूँ, यहाँ पे आप ध्यान से फोकस करके सुनिएगा क्योंकि बहुत काम आएगी हमारे। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब हम किसी भी रस्सी को, जब हम किसी भी रस्सी को किसी भी चीज़ से अटैच करते हैं तो पूरी की पूरी रस्सी के अंदर जो तनाव बल होता है वो एक समान होता है। तो मान लो जैसी रस्सी आपकी घिरनी है और घिरनी से आपने इस तरीके से क्या करा है, दो रस्सियां लटका रखी है, मतलब इससे एक रस्सी पास हो रही है। आई होप मेरी बात आप लोग समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये हमारी रस्सी जा रही है इससे। अच्छा एक चीज और, अच्छा इसके ऊपर से जा रही है, ठीक है। तो हम जब इस तरीके के प्रॉब्लम्स करेंगे तो वहां पे हम ऐसा मान के चलेंगे कि हमारी रस्सी जो है वो भी कैसी है, द्रव्यमानहीन। रस्सी कैसी है, द्रव्यमानहीन, मतलब उसका द्रव्यमान द्रव्यमान नहीं है, बहुत कम है, तो उसको नेग्लेक्ट कर दिया। दूसरा, वो खिंचा खिंच नहीं हो सकती है, तो उसके अंदर खिंचाव उत्पन्न नहीं हो सकता, मतलब वो लंबी नहीं हो सकती, इनएक्सटेंसिबल है, मतलब उसको खींच करके लंबा नहीं किया जा सकता, खींच कर लंबा नहीं किया जा सकता। ये दो कंस्ट्रेंट हमने रस्सी पे लगा रखे हैं, ठीक है। और एक तीन कंस्ट्रेंट अपन ने घिरनी पे लगा रखे हैं, ये रस्सी पे लगाए अपन ने और वो अपन ने घिरनी पे लगाए, ठीक है। तो अब यहाँ पे कुछ बातें मैं आपको पहले बता दूं कि अगर रस्सी किसी भी घिरनी से, एक एक कॉमन रोप है, एक कॉमन रस्सी है, अगर वो पूरी घिरनी से पास हो रही है तो उसके केस में उसके हर बिंदु पर लगने वाला तनाव बल एक जैसा होगा, ठीक है। मैंने क्या बोला कि उस रस्सी के प्रत्येक बिंदु पर लगने वाला तनाव बल हर जगह एक जैसा होगा, चाहे आप तनाव बल यहां पे लो, चाहे यहां लो, चाहे कहीं पर भी लो। पहली चीज। दूसरी चीज, जैसा मैंने आपको बताया था, तनाव बल जो है वो हमेशा वस्तु, जैसे घिरनी के बारे में बात करूंगा तो इसके घिरनी के केस में तनाव बल कहां पे होगा, इससे दूर की तरफ। यहां पे भी लेना होगा तो इससे मैं कहां लूंगा, दूर की तरफ। अब मैंने यहां टी लिखा, यहां पे क्यों टी लिखा कि हर जगह एक जैसा है। अभी मान लो यहाँ पे कोई वस्तु शस्तु लटकी हुई होती और इस वस्तु के रेस्पेक्ट में तनाव बल देख रहा होता तो इस वस्तु के रेस्पेक्ट में तनाव बल ऐसे होता, ठीक है। अभी देखो दोनों तनाव बल ने एक दूसरे को कैंसिल कर दिया ना, तो रस्सी खिंच के लंबी तो हो ही नहीं रही, तभी तो तनाव बल दोनों की वजह से कुल तनाव बल जो है दोनों तरफ से जीरो हो गया। तो यहाँ पे और यहाँ पे तनाव बल सेम क्यों, क्योंकि रस्सी एक ही है, ठीक है, और हमेशा वस्तु से दूर की ओर होगी। आई होप इतनी बात सबको समझ आ गई होगी। अगर हमारी घिरनी द्रव्यमानहीन है, अगर हमारी घिरनी द्रव्यमानहीन है तो उस केस में, उस स्थिति में ये वाला जो, ये जो टी है और ये टी है, अगर मुझे इस रस्सी में तनाव बल निकालना है तो वो इन दोनों के योग के बराबर हो जाएगा, मतलब टू टी।
तीसरी चीज, पहली चीज जो रस्सी हम ले रहे हैं उसमें तनाव हर जगह एक जैसा ही होता है, ठीक है। दूसरी चीज, तनाव बल हमेशा वस्तु से दूर की ओर लिया जाता है। तीसरी चीज, अगर घिरनी पे आपने कोई रस्सी डाल रखी है और मान लो आपने बोला यहाँ पे टी तनाव है, यहाँ पे टी तनाव है, तो यहाँ पे जो तनाव होगा वो दोनों के तनाव का योग होगा। मान लो यहाँ पे आपने दो अलग-अलग रोप्स लगा रखी हैं, मान लो यहाँ पे तनाव टी वन है और यहाँ पे तनाव टी टू है, तो इसमें जो तनाव होगा ना यहाँ पे वो किसके बराबर होगा, T one plus T two के, हम ऐसा कहना चाहते हैं, ठीक है ना। आई होप इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी। अब मैंने यहाँ पे टी वन टी टू क्यों लिखा, ऑल्दो इतनी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम हम करेंगे नहीं, जैसे मान लो ऐसा कुछ है, ठीक है, ऐसा कुछ आ गया, तो यहाँ पे तनाव कुछ और होगा, यहाँ पे तनाव कुछ और होगा, ठीक है। तनाव हर जगह एक जैसा तभी हो सकता है, मतलब यहाँ पे यहाँ पे सेम तो होगा, लेकिन यहाँ पे कुछ कहानी अलग बन रही होगी, यहाँ पे कहानी कुछ अलग बन रही होगी, ठीक है। वो बात की बात है, अभी हम इसको साइड करते हैं, ठीक है। इस तरीके की प्रॉब्लम्स को अपन डील नहीं करेंगे क्योंकि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो आई होप ये कहानी आप सबको क्लियर हो गई है। अगर क्लियर हो गई है तो हम पहली प्रॉब्लम पे आ सकते हैं, वो है हमारी ये। इस डायग्राम को आप लोगों ने पहले भी देखा होगा जस्ट प्रीवियस क्लास में, वहां पे मैंने आपको एफ बी टी यानी फ्री बॉडी डायग्राम बनाना सिखाया था, ठीक है। मुक्त आरेख कैसे बनाते अपन किसी भी वस्तु का, वो सिखाया था। अब ध्यान से समझिए भाई, एक पुली है, इस तरीके से अपन इसे लटका दी, ऊपर किसी दृढ़ सतह से लटकी हुई है, ठीक है, इस तरीके से अपन उसको लटका दिया दृढ़ सतह से। अब हमने इसके ऊपर से एक रस्सी गुजार दी, रस्सी में एक तरफ एक द्रव्यमान लगाया, एक तरफ दूसरा द्रव्यमान लगाया। हम ऐसा यहाँ पे मान के चल रहे हैं कि एम टू जो है वो एम वन से ज़्यादा है। अगर एम टू एम वन से ज़्यादा है, मेरे को और राहुल सर को लटका दोगे तो मैं तो राहुल सर से भारी हूँ, मैं नीचे जाऊंगा, राहुल सर ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो हमारा एम टू कहाँ जाएगा, नीचे, और एम वन कहाँ जाएगा, ऊपर, ठीक है। लेकिन क्योंकि हम एक ही रस्सी से अटैच हैं, एक ही रस्सी से दोनों की दोनों वस्तुएं जुड़ी हुई हैं, तो पूरी रस्सी में तनाव हर जगह एक जैसा होगा, पहली बात। दूसरी बात, जिस त्वरण से राहुल सर ऊपर जा रहे होंगे, क्योंकि उनका जो द्रव्यमान है वो कम है, तो जिस त्वरण से वो ऊपर जा रहे होंगे उसी त्वरण से मैं नीचे आ रहा हूँ, क्योंकि हम जुड़े तो एक ही रस्सी से हैं, तो जितना त्वरण उनका होगा उतना ही त्वरण मेरा भी होगा। तो मान लो भाई ये घिरनी है, ठीक है ना, हमने थोड़ी मजबूत वाली घिरनी ली है ताकि हम दोनों गिर ना जाए। और यहाँ पे हमने राहुल सर को बोल दिया कि राहुल सर पकड़ लो रस्सी, ठीक ना। चलो राहुल सर को रस्सी से बांध देते हैं, मुझे भी रस्सी से बांधेंगे, डोंट वरी, ऐसा ना सोचे कि राहुल सर को ही बांधा मैंने। और यहाँ पे मैंने बांध दिया अपने आप को, ठीक है। तो ये आपके jeetu sir, ये jeetu bhaiya, और ये आपके राहुल सर।
ठीक है, तो क्योंकि मेरा द्रव्यमान ज्यादा है तो मैं नीचे जाऊंगा, राहुल सर ऊपर जाएंगे। लेकिन क्योंकि हम एक ही रस्सी से अटैच हैं तो जो त्वरण मेरा होगा, चलो मान लो मेरा त्वरण ए है, तो वही त्वरण राहुल सर का भी होगा। ये आपको समझना है। पहली बात तो समझ आ गई होगी। दूसरी बात, जैसा मैंने आपको बोला कि पूरी रस्सी एक ही है, कॉमन रस्सी है, तो त्वरण हर, तनाव बल हर जगह एक जैसा होगा। तो अगर मैं राहुल सर को लिखूंगा तो ये बोलेंगे कि मेरे को तनाव दूर की तरफ लेना है, तो बोलेंगे यार मेरा तनाव ना ऐसे है, ठीक है। पर राहुल सर ने सोचा यार मेरे पर और कोई बल भी लग रहा है क्या? राहुल सर ने सोचा क्या मेरे पे और कोई बल लग रहा है? भाई तनाव बल मेरे को ऊपर की तरफ खींचना चाहता है, लेकिन कौन सी चीज मुझे नीचे खींचना चाहती है? अरे मेरा द्रव्यमान गुरुत्वाकर्षण बल भी तो है नीचे। तो राहुल सर को एक चीज और नीचे खींच रही है, वो है mg। इसी तरीके से अगर मैं अपने बारे में बात करूं तो मेरे के अंदर, मेरे केस में भी तनाव बल दूर की ओर होगा और मेरे पे भी गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की तरफ लग रहा होगा, ठीक है। तो यही सारी कहानी अपन इसको ब्लॉक सिस्टम में डाल दी है। तो देखो कुछ क्या कहानी बनी हमारी, सबको हटा दें। हाँ जी, तो जैसा हमने बोला पहले तो हम बोल देते हैं एम टू जो एम वन से बड़ा है, ठीक है। उसके बाद अपन ने बोला कि भाई ये इसका, भाई अगर इसके बारे में बोले तो इसमें त्वरण ऊपर की तरफ है, जिस त्वरण से ऊपर जा रहा है उसी त्वरण से भाई साहब नीचे भी आ रहे होंगे। जो तनाव इसमें टी लग रहा है वही तनाव उसमें भी टी लग रहा होगा दूर की तरफ, इसलिए इसने टी वन लिखा है, अपन टी लिख रहे हैं ना, टी मान के चल रहे हैं अपन। ये बात आई होप सबको समझ आ गई होगी। चलो मैं यहाँ पे बना देता हूँ इस फिगर को अच्छे से नीट तरीके से। ये पहली वस्तु और ये दूसरी वस्तु, एक में आपके राहुल सर, एक में jeetu sir, jeetu bhaiya, <laughs> jeetu sir नहीं, तो ये एम वन और ये हमारा एम टू। इनमें त्वरण कहाँ लग रहा है? ऊपर की तरफ, गुरुत्वाकर्षण बल इनको कहाँ खींच रहा है? नीचे, तो ये हो गया हमारे पास एम वन जी। ऐसे ही ये कहाँ की तरफ जा रहे हैं? ऊपर जा रहे हैं ए त्वरण से। ऐसे ही मेरे ऊपर त्वरण जो है वो कहाँ लग रहा है? ऊपर, मुझे गुरुत्वाकर्षण बल कहाँ खींच रहा है? नीचे। लेकिन मेरा जो त्वरण है वो कहाँ है? नीचे, क्योंकि सिस्टम कहाँ जा रहा है, निकाय कहाँ जा रहा है? नीचे, ये ऊपर ये नीचे, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, बस इनके लिए एफ बी डी बनाना है। तो मैं एम वन वस्तु के लिए बनाता हूँ, तो एम वन के लिए F B D, free body diagram. तो देखो एम वन वस्तु बनाई, उस पर तनाव बल ऊपर, एम वन जी नीचे, और उसका कुल त्वरण का ऊपर, बस ये। अब मुझे बस क्या करना है, इसके लिए इक्वेशन लिखनी है, एक समीकरण लिखनी है। ध्यान से सुनो, वस्तु जाना कहाँ चाहती है? ऊपर। उसकी दिशा में बल कौन सा लग रहा है? टी। उसकी विपरीत दिशा में बल कौन सा लग रहा है? एम वन जी। तो जिसकी, जिस दिशा में वस्तु जाना चाहती है पहले हम उस बल को लिखते हैं। तनाव भी तो एक बल ही है, तो टी उसके विपरीत दिशा में उसको नीचे कौन खींच रहा है? माइनस का एम वन जी। ये क्या है? वस्तु पर लगने वाला कुल बल। वस्तु पर लगने वाला कुल बल किस दिशा में? ऊपर की दिशा में। वस्तु क्योंकि जा भी कहां रही है? ऊपर। तो वस्तु का कुल बल किसके बराबर है हमारे अकॉर्डिंग? वस्तु का द्रव्यमान एम वन और वस्तु का त्वरण ए। ये पहली इक्वेशन। ये बनाना सीख गए, आधा काम हो गया। वापस बताते हैं, वस्तु जाना कहां चाहती है? ऊपर। तो ऊपर की तरफ देखो कौन कौन से बल लग रहे हैं, सिर्फ एक ही बल लग रहा है, कौन? तनाव बल। ज्यादा लगते तो वो भी जोड़ देते अपन। तो ऊपर वाले धनात्मक, नीचे वाले ऋणात्मक, T positive, M G, M one G नीचे लग रहा है इसलिए माइनस, बराबर एम वन वस्तु का द्रव्यमान था और ए त्वरण से जा रही थी। अब यहाँ पे मुझे कौन सी चीज नहीं पता, एक तो रस्सी में तनाव कितना है और त्वरण कितना उत्पन्न हुआ, क्योंकि मुझे मेरा द्रव्यमान पता है, मुझे राहुल सर का द्रव्यमान पता है, मुझे गुरुत्वीय त्वरण का मान भी पता है, बस मुझे क्या नहीं पता कि यार रस्सी कितना तनाव उत्पन्न कर रही है और हम किस त्वरण से राहुल सर किस त्वरण से ऊपर और मैं किस त्वरण से नीचे जाऊंगा। एक्चुअली मुझे यहाँ पे दो चीजें निकालनी है, मैं आपको पहले बता देता हूँ, एक तो तनाव बल और दूसरा है त्वरण, ठीक है ना। दोनों मेरे लिए अननोन है, दो अलग अलग वेरिएबल्स हैं, तो दो समीकरण भी चाहिए। पहली तो निकाल ली पहली वस्तु से, आई होप ये सबको समझ आया होगा। अब दूसरी के लिए बनाते हैं, एम टू के लिए एफबीडी बनाते हैं। तो एम टू के लिए जब आप एफबीडी बनाओगे तो ध्यान से देखना, देखो एम टू वस्तु, तनाव बल ऊपर, एम टू जी नीचे, और वस्तु जाना कहां चाहती है? नीचे। तो समीकरण लिखते हैं, चलो देखो, जो बल जिस दिशा में वस्तु जाना चाहती है वो बल धनात्मक, उसकी विपरीत दिशा में ऋणात्मक। अच्छा मान लेना, यहाँ पे एक चीज अच्छे से समझ लेना, हम एक्चुअली वाई दिशा में लगने वाले बलों को संतुलित करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब उनके लिए इक्वेशन लिखने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है वो एक्स दिशा में भी हो, जैसे अभी अपन दो ब्लॉक को रस्सी से ऐसे सीधा अटैच करेंगे तो वो एक्स दिशा में हो जाएगी, ठीक है। पर मान लो बल ऐसे टेढ़ा लग रहा होता तो फिर मैं उसके दो घटक करता, जैसे कल किए थे ना वैसे, पर यहाँ पे घटक करने की हमें जरूरत नहीं है। तो देखो मैं जाना कहाँ चाहता हूँ? नीचे, तो नीचे वाले सारे बल मेरे लिए धनात्मक होंगे, तो एम टू जी धनात्मक। मुझे विपरीत दिशा में कौन खींच रहा है? रस्सी। और मैं जाना कहां चाहता हूं? नीचे, किस त्वरण से? ए से। तो मेरे पे कुल बल कितना लगा? एम टू ए। ये हमारी समीकरण नंबर दो, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट, आई होप सबको बात समझ आई होगी। अब मेरे पास दो समीकरण हैं, मुझे दो वेरिएबल चाहिए, यानी दो अननोन चर चाहिए, कौन है? टी और ए, वो निकालने हैं, मैं इन दोनों का यूज करके निकाल दूंगा। अब क्या दिख रहा है यार, यहाँ पे टी धनात्मक है, यहाँ ऋणात्मक है, जोड़ दो दोनों को, हो गया काम।
लिख देते हैं अपन। तो पहली समीकरण थी T minus M one G बराबर एम वन ए और M one sorry M two G minus T बराबर एम टू ए, ये दो समीकरण है। ठीक है, आप लोगों के लिए थोड़ा सा मैं थोड़ा ऐसे लिख देता हूँ, मैं टी आगे आ जाए तो आपको थोड़ा फील आ जाएगा। तो इस समीकरण को मैं कुछ इस तरीके से लिख देता हूँ, माइनस का T plus M two G बराबर एम टू ए। तो अगर इस समीकरण इस समीकरण को मैं जोड़ दूं, मान लो ये हमारे पास ये एक है और ये हमारी, ठीक है, ये हमारी दो है। अब अब मुझे क्या करना है, सीधा सीधा दोनों को जोड़ना है। वो आपने एलिमिनेशन मेथड पढ़ा होगा ना, दोनों इक्वेशन को समीकरण एक और दो को जोड़ दो, समीकरण एक प्लस दो। तो देखो टी से टी कट गया, टी देखो ना टी से टी कट गया, काट देते हो ना, काट के आई होप डायरेक्ट अपना इतना सबको समझ आता होगा। चलो नहीं आता तो मैं बता देता हूँ हमने क्या किया है। ये देखो जोड़ दिया, ये दोनों कट गए। अभी ये दोनों कैसे आ रहे हैं देखो, माइनस का एम वन जी प्लस का एम टू जी बराबर M one A plus M two A. अभी क्या कॉमन आ रहा है इनमें से, जी, अंदर क्या आएगा, ये ऋणात्मक या धनात्मक, माइनस का एम वन प्लस का एम टू, क्योंकि बोला था ना एम टू भारी है तो ऋणात्मक थोड़ा आ सकता है कभी, ये तो धनात्मक ही आएगा, बराबर। इनमें क्या कॉमन आ रहा है, ए, तो ये आ गया ए। अभी कुछ नहीं, ए चाहिए, इसको नीचे ले जाओ, देखो ये पूरी टर्म नीचे आएगी, तो ए बराबर कितना आया, इसको थोड़ा तरीके से लिख देते हैं, M two minus M one A G, और वो डिवाइड में आ गया M one plus M two, तो ये हमारे पास आ गया त्वरण का मान, ए का मान। आई होप इतनी बात सबको क्लियर हो गई होगी। यहां तक तो मेरे अकॉर्डिंग किसी को कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है। अभी देखो, लेकिन अभी तो मुझे त्वरण वो भी निकालना, तनाव बल, तो किसी भी एक इक्वेशन में रख दो, एक और काम कर सकते हो। मुझे क्या चाहिए, तनाव बल। अच्छा मुझे भी ऐसे लग रहा है किसी एक समीकरण में रखना ही पड़ेगा अपने को, चलो रखते हैं, चलो पहली में रख देते हैं, मैं यहां कर देता हूं। इसके बाद समीकरण एक में रखने पर देखो क्या मिला, t का मान हमें पता नहीं है, t माइनस, वैसे हम ऐसा भी कर सकते थे, दोनों को अगर हम घटा देना तो भी हमें t का मान आराम से मिल जाएगा, पर ठीक है चलो एक किसी भी मेथड से कर लेते, क्या फर्क पड़ना है।
और ये पूरी value M two minus M one upon M one plus M two और एक गुणा में जी। ठीक है, अब इन भाई साहब को इधर लेकर आना पड़ेगा, सॉल्व करना तो लाना तो पड़ेगा। चलो लेकर आते हैं। तो टी बराबर M one G plus M one M two minus M one G upon M one plus M two. ठीक है, अब बस एलसीएम एलसीएम ले लो। एलसीएम कितना आएगा, M one plus M two. ये मुझे लग रहा है बहुत लंबा हो जाएगा, इससे तो हम ऐसा करते हैं ना, समीकरण एक और दो को घटा देते हैं, क्योंकि इससे हमारा टी से टी जुड़ जाएगा और वो वाली जो दोनों चीज़ें ना, ये वाली, इसमें हम सीधा सीधा ए का मान रख पाएंगे। क्या सोचते हो भाई, ऐसा कर दें अच्छा रहेगा ना, या चलो इसी से कर दें, उससे भी आप कर सकते हो ना, ऐसा नहीं हम नहीं कर सकते। तो ये M one G multiply M one plus M two, और यहाँ पे कितना आ रहा है प्लस, देखो एम वन जी इसमें भी आ रहा है, और multiply M one minus M two. अब लगाना है थोड़ा सा common sense, M one G M one G बाहर ले लो, तो ये एम वन जी बाहर लिया, अंदर क्या आया M one plus M two plus M one minus M two upon M one plus M two. ये एम टू से एम टू मर गया। अ, थोड़ी सी गड़बड़ हो गई यहाँ पे, मुझे ऐसा साफ साफ दिखाई दे रहा है, इस वाले स्टेप में हमने गड़बड़ कर दी है। रुकिए रुकिए, हाँ मुझे लग ही रहा था गड़बड़ हो गई है, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे मैं लिखना था M two minus M one, तो यहाँ पे भी आ जाएगा हमारे पास M two minus M one, M one से एम वन बनेगा, ठीक है ना। मुझे लग ही रहा था कुछ फॉर्मूले में गड़बड़ हो रही है। तो यहाँ पे देखो M two plus M two कितना हो गया, टू एम टू, और यहाँ पे आ रहा है हमारे पास एम वन जी। तो फॉर्मूला क्या बना, two M one M two G upon M one plus M two. ये हमारे किसका मान आया, टी का, तनाव बल का। तो I hope ये चीज सबको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो हमने दो चीजों की गणना कर ली, पहले अपन ने निकाला त्वरण, फिर उसके बाद अपन ने निकाला तनाव बल, ठीक है। अब इसके ऊपर बेस्ड एक छोटा सा क्वेश्चन है, पर मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि एग्जाम के लिए आपको इस फॉर्मूले को Learn करने की जरूरत है, इस लगेज को ले जाने की जरूरत है। अच्छा, अगर आपसे कोई सिर्फ त्वरण या तनाव बल पूछ ले तो उसकी भी एक शॉर्ट ट्रिक है, ठीक है। इतनी बड़ी बड़ी कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी, यूं आंसर आएगा। उसका भी ट्रिक बताऊंगा, लेकिन अभी नहीं, अभी हम बेसिक से चलेंगे, फिर ट्रिक भी बताऊंगा कि इतनी बड़ी, बिना इतनी बड़ी कैलकुलेशन किए हम इस रिजल्ट पे डायरेक्टली कैसे पहुंचेंगे, ठीक है ना। सिर्फ दो स्टेप में पहुंच जाएंगे। तो इसी पे रिलेटेड देखो एक क्वेश्चन है, try to solve this problem, आप ही की बुक का प्रश्न है, बैक का 5.16। क्वेश्चन आराम से आप पॉज करो और ट्राई करो। चलो आई होप सबने ट्राई श्राई कर लिया होगा। प्रश्न मैं पढ़ देता हूं। आठ किलो बारह किलो के दो पिंडों को किसी हल्की अवितान्य मतलब जैसे खींचा ना जा सके डोरी से घर्षण रहित, जैसा मैंने आपको बोला था, घिरनी पर चढ़ाया जाता है और इसके दोनों सिरों को बांध, दोनों सिरों से बांधा गया, मतलब आठ किलो और बारह किलो के दो पिंडों को रस्सी के ऊपर लटका, मतलब रस्सी से बांध के और ऐसे लटका दिया घिरनी पे। पिंडों को मुक्त छोड़ने पर उनके त्वरण का मान व डोरी में तनाव का मान ज्ञात कीजिए। महा इजी प्रश्न, अभी हम करके आए हैं, कुछ ऐसा ही बनेगा ये भाई, इसके दोनों तरफ लगाया ना, एक ये रहा, एक ये रहा, ये M1, ये M2, ये रहा, ठीक है। अब आप चाहो, अगर आपको लगता है कि आपको अपनी प्रैक्टिस अच्छी करनी है, इन क्वेश्चंस पे कमांड बनानी है, तो फॉर्मूले को ना देखें, आप पहले खुद से इक्वेशन बनाएं, उसको सॉल्व करें, ठीक है, थोड़ी प्रैक्टिस बढ़ जाएगी। और अगर आप फॉर्मूले से जाना चाहते हो तो रटो उस फॉर्मूले को और यहाँ पे अप्लाई करो। अभी मैं आपको इक्वेशन बना के दे रहा हूँ, मैं पीछे फॉर्मूले का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं इक्वेशन बना के दे रहा हूँ। मैं फिर कह रहा हूँ आप फॉर्मूले का भी यूज़ कर सकते हो। एम टू हमारा ज़्यादा है, एम वन हमारा कम है, जैसा भाई अपन ने पहले माना था, यानी मेरा द्रव्यमान ज़्यादा है, राहुल सर का कम है, तो मैं नीचे जाऊंगा, राहुल सर ऊपर जाएंगे। तो वो हमें दे रखा है बारह किलो और आठ किलो, ऐसा नहीं है हमारा द्रव्यमान बारह किलो और आठ किलो है, प्रॉब्लम में दे रखा है इसलिए हम बोल रहे हैं। तो ये बारह किलो है और एम वन का मान हमारे पास आठ किलो है, ठीक है। बाकी तो जैसे मैंने आपको बोला था गुरुत्वीय त्वरण का मान, क्योंकि यहाँ पे मेंशन नहीं है तो हम जी का मान दस ले लेंगे, मेंशन नहीं होता ना तो हम फिर फ्री हैं, कुछ भी ले सकते हैं। नौ पॉइंट आठ लेने की इच्छा है ले लो यार, कौन मना कर रहा है। दस लेने की इच्छा है दस ले लो, ईजी रहेगी थोड़ी कैलकुलेशन। तो मैं आपको इक्वेशन बनाना वापस सिखा देता हूँ, आपको अच्छे से आ जाएगा। देखो अब पहले वाले द्रव्यमान के बारे में बात करें तो पहले वाले द्रव्यमान पर कौन कौन से बल लग रहे हैं। पहला तो गुरुत्वाकर्षण बल उसको नीचे खींच रहा है। दूसरा, क्योंकि वो रस्सी से लगी हुई है तो रस्सी भी उस पर तनाव बल उत्पन्न करेगी, कितना, टी। तो ये रस्सी में हमारा तनाव बल हो गया टी, गुरुत्वाकर्षण बल हो गया एम वन जी। लेकिन वस्तु जा कर रही है ऊपर, तो उस त्वरण को हमने क्या लिया था, ए। ऐसे इस वस्तु पर गुरुत्वाकर्षण इसको नीचे खींचना चाहता है तो ये एम टू जी, और तनाव बल इसको ऊपर की तरफ खींचना चाहता है तो ये टी, और ये जहां का रही है नीचे ये ए, ठीक है। बस अब इन दोनों के लिए अलग अलग एफ बी डी बना लो, फ्री बॉडी डायग्राम बना लो, आराम से क्वेश्चन आ जाएगी, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ एम वन के लिए देखो, मैं फिर कह रहा हूँ चाहो तो फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो डायरेक्टली। एम वन जी नीचे, तनाव बल ऊपर और कुल त्वरण ऊपर।
ठीक है, तो देखो वस्तु जाना कहाँ जाती है, ऊपर, तो टी क्योंकि इसी की दिशा में, माइनस नीचे की तरफ कौन सा लग रहा है, एम वन जी। तो वस्तु पर लगने वाला कुल बल ये है और हमारे अकॉर्डिंग एम वन ए। ठीक है, ये पहली समीकरण। ठीक है, इसमें वैल्यूज रख लोगे तो आपको थोड़ा इजी से दिखेगा। जैसे टी का मान तो पता नहीं है, एम वन का मान कितना हमारे पास आठ, तो लिख देते हैं आठ, और जी का मान कितना है दस, तो ये कितना हो गया अस्सी। आठ और दस अस्सी न्यूटन का बल नीचे लग रहा है, बराबर आठ ए। ये पहली समीकरण। देखो अभी कितनी इजी कैलकुलेशन दिखेगी। दूसरे का एफबीडी बनाओ, एम टू नीचे लग रहा है एक एम टू जी, तनाव बल ऊपर, वस्तु जाना कहाँ जाती है नीचे, क्या बना एम टू जी, क्योंकि वो नीचे है, वस्तु नीचे जाना चाहती है, माइनस टी बराबर एम टू ए, क्योंकि वस्तु नीचे जाना चाहती थी। अब रख दो वैल्यू, कितना है इसका बारह किलो, तो बारह इंटू दस हो गया एक सौ बीस माइनस टी बराबर बारह ए। बहुत आ रहा और बहुत ईजी है, बहुत ईजी कैलकुलेशन है, फर्जी महाफर्जी। ठीक है, बस दोनों को ही अपने को क्या करना है, जोड़ना है। तो मैं आपको बता देता हूँ, तो जोड़ने पे क्या आएगा, टी से टी कट रहा है, थोड़ी यार जल्दी कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो सीधे टी से टी कट रहा है, 120 प्लस 80 जोड़, 120 और 80 के साइन, आगे साइन किसका माइनस का, तो 180, 120 में से 80 जा रहा है, घट रहा है, दोनों को जोड़ो ना। देखो टी से टी मरा, 120 में से 80 गायब हो गया, कितना बचा मुझे, समीकरण एक प्लस दो कर देते हैं। तो देखो मैं आपको बता रहा हूं, 120 माइनस अस्सी चालीस, ये दोनों जुड़ रहे हैं, तो बारह ए प्लस आठ ए कितना हो गया, बीस ए। यहाँ पे कितना बचा, देखो यहाँ बचा एक सौ एक सौ बीस माइनस अस्सी, वहां पे आठ ए प्लस बारह ए, तो यहाँ पे आया चालीस बराबर बीस ए, ए का मान कितना आया चालीस बटा बीस, यानी ए का मान हमारे पास आ गया दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अभी देखो एग्जाम में इतनी लंबी कैलकुलेशन करनी पड़ी क्या, बनाना सीख गए दो मिनट में बनेगा एफबीडी, नहीं आया तो फिर प्रॉब्लम है। अभी देखो किसी भी एक इक्वेशन में डाल दो, आपका टी का मान आ जाएगा, तो टी माइनस अस्सी बराबर आठ है, इसमें रख देते हैं। तो समीकरण एक में रखने पर क्या थी समीकरण एक, टी माइनस अस्सी बराबर एम ए, टी माइनस अस्सी बराबर आठ और ए का मान कितना है दो, तो देखो कितना आया सोलह, यहाँ पे जाके क्या हो गया, जुड़ गया, टी बराबर सोलह प्लस सी, तो कितना है हमारे पास 96, क्योंकि बल है इसलिए न्यूटन आ गया। अभी देखो मैं इतना, मेरे को इतना बड़ा फॉर्मूला Learn नहीं करना पड़ा, बहुत जल्दी आंसर आ गया। अभी तो आपको हो सकता है ऐसा लग रहा हो कि यार कैलकुलेशन हमने इतनी बड़ी करी, इससे अच्छा तो मैं फॉर्मूला Learn कर लेता। तो बेटा समझो, आप एग्जाम में जितना कम लगेज लेके जाओगे ना, लगेज का मतलब जितना कम रट के जाओगे ना, उतना बेनिफिट में रहोगे। अगर आप सोचते हो कि यार मैं ये फॉर्मूला भी Learn कर लूँ, मैं ये भी Learn कर लूँ, मैं ये भी Learn कर लूँ, मैं ये भी Learn करूँ, तो Physics में इतने फॉर्मूले हैं कि आपका दिमाग घूमने लग जाएगा। फिर आपको Physics टफ लगना स्टार्ट करेगी कि भाई ये भी फॉर्मूला लग रहा था, यहाँ पे ये लग रहा है, ये लग रहा है, अरे दिमाग का दही हो जाएगा। कोशिश करो कॉन्सेप्ट को पकड़ने की और एग्जाम में उसको अप्लाई करने की, ठीक है। एफबीडी बनाना सीख जाओगे तो इतनी बड़ी जो हमने पीछे जो फॉर्मूले की Learn करने की जो प्रोसेस थी उसको कम। देखो इक्वेशन इजी थी ना। चलो अभी चलते हैं आगे। ये हमारा दूसरा सिस्टम। अभी सिस्टम के अंदर क्या है, अच्छा पहले हम बात कर चुके हैं, हम यहाँ पे घर्षण के बारे में अभी बात नहीं कर रहे हैं। एग्जाम आपके एक्सरसाइज में, मतलब बुक के अंदर एक एग्जाम्पल है इसी के ऊपर बेस्ड, लेकिन उसमें उसने घर्षण ले रखा है, हम घर्षण यहाँ पे नहीं ले रहे। जब घर्षण पढ़ लेंगे तो घर्षण को भी इंक्लूड कर देंगे। अभी हमने इसको क्या माना है कि सतह पर घर्षण नहीं है, यानी ये घर्षणहीन है, घर्षण रहित है, ठीक है। अब देखो ये पुली, ये वस्तु, यहाँ पे एक वस्तु लटकाई, भारी सी चीज है, नीचे तो जाएगी। अब सुनो बहुत अच्छे से, अब बात ऐसी है कि अब मैं देखना पड़ेगा कि इस पे बल कौन कौन से लग रहे हैं, सोचना पड़ेगा। देखो अब क्योंकि वस्तु इस तरीके से हॉरिजॉन्टल लाइन में रखी है, पहले तो ऐसे वर्टिकली थी ऊर्ध्वाधर तो परेशानी नहीं थी, लेकिन अब एक वस्तु ऐसे रखी है तो आपको देखना है आपको M1 पे कौन कौन से बल लग रहे हैं। एक तो देखो तनाव बल इसको यहाँ खींचने की कोशिश कर रहा है, तो एक ट्यूब हो गया। अभी देखो किसी के संपर्क में है, कॉन्टैक्ट में आ गई, संपर्क बल काम करेगा। कौन सा? नॉर्मल फोर्स, अभिलंबवत बल, या जिसको अपन रिएक्शन फोर्स बोल देते हैं। तो वस्तु के अंदर हमेशा ऊपर की ओर लगता है एन, और गुरुत्वाकर्षण बल इसको कहाँ खींच रहा है? नीचे। तीन बल लग रहे हैं, इसका एफबीडी बनाऊंगा, इस पे तीन बल लग रहे हैं। अच्छा वस्तु जाना कहाँ चाहती है? इधर और ये नीचे, क्योंकि वही मान रखा है एम टू एम वन से बड़ा है। तो इस पर, इस पर देखो ये यहाँ पे जाना चाहेगा और ये नीचे की तरफ जाना चाहेगा, ठीक है। तो देखो हमारा ये तो हो गया एम वन, इस पे तनाव बल इधर, नॉर्मल फोर्स ऊपर। हम सिर्फ वस्तु के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए नॉर्मल फोर्स सिर्फ किसका देखना है? वस्तु का। ऐसे तो लगा तो इमेज पे भी रही है, लेकिन हम मेज का थोड़ी ना देखना है, मेज का एफबीडी थोड़ी ना बना रहे हैं। अभी मेज का एफबीडी बनाता तो मेज पे देखो नॉर्मल फोर्स नीचे लग रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल भी कहीं ना कहीं लग रहा होगा इसका खुद के द्रव्यमान पर। तो हमें मेज से मतलब नहीं है, हमें किससे मतलब है? इस वस्तु से। तो वस्तु पे नॉर्मल फोर्स लगा, किसने लगाया? मेज ने लगाया। वस्तु पर गुरुत्वाकर्षण बल लगा, किसने लगाया? गुरुत्व पृथ्वी ने।
और वस्तु पर टी लगा, तनाव बल लगा। किसने लगाया? रस्सी ने। क्यों लगाया? क्योंकि रस्सी को कोई खींच रहा है नीचे से। कौन खींच रहा है? M2। वस्तु जाना क्या चाहती है? यहां पर। अब अगर मैंने पहले का एफबीडी बना दिया है तो बस आपको एक्स दिशा में और वाई दिशा में बलों का वही चीज जैसे पहले आप कर रहे थे वैसे ही करना है। किस दिशा में वस्तु जाना चाहती है उस दिशा के बल धनात्मक, बाकी सब ऋणात्मक। वैसे वाई की जरूरत नहीं थी, क्यों? क्योंकि वस्तु जाना ही एक्स में चाहती है, तो मैं वाई का कोई काम नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने आपको क्यों बताया? क्योंकि आगे जब मैं आपको प्रॉब्लम्स कराऊंगा तो वहां पे नॉर्मल फोर्स काम आएगा। ठीक है, तो यहाँ देखो, तो वाई दिशा में मैं देखूंगा, वाई दिशा में तो देखो वस्तु कहीं जा ही नहीं है भाई, वाई दिशा में वस्तु ऊपर तो नहीं उठ रही है, नहीं नीचे जा रही है, मतलब वाई दिशा में वस्तु साम्य अवस्था में है, उस पर वाई दिशा में कोई जो भी बल लग रहे हैं उन दोनों ने एक दूसरे को बैलेंस कर दिया है। तो वाई दिशा में वस्तु क्या है? साम्य अवस्था में, मतलब ऊपर नीचे नहीं जा रही, वस्तु कहां जा रही है? एक्स दिशा में गति कर रही है आगे। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि नॉर्मल किसके बराबर है यहाँ पे? एम वन जी के। ये चीज काफी काम आएगी आगे, दिमाग में अच्छे से रखना। यहाँ पे कोई काम नहीं है इसका, मैंने क्यों समझाया फिर मैं आपको बता रहा हूँ, आगे हमारे इस तरीके की प्रॉब्लम्स आएगी इसलिए बताया, वरना इस क्वेश्चन में इसका कोई काम नहीं है, हमारा काम सिर्फ एक्स अक्ष है। तो अब हम एक्स अक्ष के बारे में बात कर लेते हैं। देखो एक्स दिशा में सिर्फ एक ही बल लग रहा है उसके ऊपर टी, और वस्तु भी उसी की दिशा में जाना चाहती है, वो है एम वन ए। तो यहाँ पे तो हमें तनाव बल आराम से मिल गया, वो कितना है? टी बराबर एम वन ए। बट ना तनाव बल पता है ना त्वरण पता है, तो इसको भी इक्वेशन नंबर वन डालते हैं। इसका एफबीडी बनाते हैं दूसरी वस्तु का। देखो उसका बनाओगे, ये एम टू है, कहाँ जाना, कौन खींच रहा है इसको नीचे? गुरुत्वाकर्षण। तनाव बल कहाँ लग रहा है? ऊपर। वस्तु कहाँ जाना चाहती है? नीचे। बना दिए सब, गुरुत्वाकर्षण बल नीचे, तनाव बल ऊपर, वस्तु कहाँ जाना चाहती है? नीचे, क्योंकि नीचे जाना चाहती है इसलिए एम टू जी माइनस विपरीत दिशा में कौन लगा रहा है? तनाव बल, तो टी बराबर एम टू ए। अब यहां पे आपको किसी भी एक का मान रखना है, या तो तनाव बल का या तो फिर ए का। तनाव बल ज्यादा इजी दिख रहा है तो मैं तनाव बल का रख लेता हूं। तो समीकरण एक से M two G minus M one A बराबर एम टू ए। हमें किसका मान चाहिए? ए का। ए अननोन है तो ये भाई सब उधर जाएंगे। एम टू जी बराबर ये उधर गए तो प्लस हो गए, इन दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है, A, M one plus M two, और यहाँ पे क्या आ रहा है, एम टू जी। ठीक है, इसके बाद मैं नेक्स्ट पेज पे कर देता हूँ तो फिर बहुत गंदा हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे पास आया एम टू जी बराबर M one plus M two into A. यहाँ से देखो क्या निकालना है, त्वरण, तो ये भाई साहब जाएंगे नीचे। तो देखो ए का मान हमारे पास कितना आया, M two upon G upon M one plus M two, ये हमारा किसका मान हो गया, ए का, त्वरण आ गया। अभी तो क्या वेरिएबल सेरिबल दिख रहा है ना, अगर मैं आपको ये वैल्यूज दे देता कि दो किलो है, ये पाँच किलो है, तो आराम से आप कर लेते, बहुत ईजिली हो जाता। ठीक है, और टी का मान निकालना है, वो किसके बराबर है, एम वन ए के। देखो टी बराबर एम वन और ए का मान यहाँ से रख देते हैं। ठीक है, तो इसके लिए आपका एक छोटा सा होमवर्क, जो इसका आंसर आप कमेंट करोगे। सिस्टम यही है, घिरनी लगी हुई ऐसे, एक वस्तु है, ये दूसरी वस्तु है, ये M2, ये M1, ये घर्षणहीन है, ये भी घर्षणहीन है, M1 दो किलो है और M2 मान लो दस किलो है। लेकिन कोई भी फॉर्मूलों का यूज नहीं करेगा, खुद से एफबीडी बना के सॉल्व करोगे, फील आएगा क्वेश्चन का, नहीं तो नहीं आएगा, फिर तो सीधा सीधा फॉर्मूला यूज करें और कुछ नहीं। चलो बच्चों, तो ये हमारी नेक्स्ट प्रॉब्लम है, थोड़ी सी ट्रिकी है ये, ठीक है, पर कोशिश करते हैं हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको कुछ चीजें समझनी है। पहला कि भाई यहाँ पे तो है ना, देखो यहाँ पे एक ब्लॉक अलग है जैसे पहले था, ये ब्लॉक उससे जुड़ा हुआ है वो भी है, उसके साथ एक और नीचे रस्सी के साथ ब्लॉक नंबर थ्री यानी एम थ्री भी जुड़ा हुआ है। तो अब यहाँ पे चेंज हो गई कहानी, यहाँ पे एक अलग रस्सी है, नीचे एक अलग रस्सी है, तो दोनों में तनाव एक जैसा नहीं रह सकता, दोनों में तनाव क्या रहेगा, अलग अलग रहेगा। तो हमने मान लिया कि इसमें तनाव टी वन है, इसमें तनाव टी टू है। ठीक है, चलो तो अपन इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने का ट्राई करते हैं। चलो सबसे पहले अपन देख लेते हैं इन पे कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं। तो अगर मैं एफ एम वन के बारे में बात करूं तो देखिए सब बच्चे, देखो एम वन के अंदर तो कोई लफड़ा ही नहीं है। पहले तो एम जी भाई साहब एम वन जी नीचे लग रहे हैं, फिर टेंशन फोर्स, उसको टी वन नाम दिया है इसलिए वो ऊपर लग रहा है, और ये ए एक्सेलरेशन से ऊपर जा रहा है। ठीक है, तो देखो इसकी इक्वेशन क्या आ जाएगी, जाना कहाँ जाता है ऊपर, तो टी कैसा हुआ, टी वन कैसा हुआ धनात्मक, माइन ये जो हमारा एम वन जी अब कैसा हुआ ऋणात्मक, क्योंकि विपरीत दिशा में लग रहा है, बराबर एम वन ए। तो ये हमारी आ गई पहली समीकरण।
ठीक है, तो आई होप ये समझ आ गया होगा आपको। ये तो बहुत आसान थी, तो पहले जैसी थी, ये भाई साहब थोड़े टेढ़े हैं। अब M2 को आप थोड़ा फोकस करिए, देखिए, देखो M2 की कहानी थोड़ी अलग है। M2 पे क्या क्या है भाई, देखो M2 पे एक तो T1 ऊपर लग रहा है क्योंकि ऊपर वाली रस्सी उसको ऊपर की तरफ खींच रही है, ऐसे ही उस पर T2 नीचे लग रहा है क्योंकि नीचे वाले भाई दूर की तरफ ही लगाते हैं ना, तो उस वस्तु से दूर की तरफ कहाँ लगेगा, नीचे, तो उस पर T2 कहाँ लग गया, नीचे। ठीक है, इसके बाद और कौन सा बल लग रहा है इस पे, हर चीज पे एक बल तो लगता ही है ना, गुरुत्वाकर्षण बल, तो एक बल इस पे और लग रहा है, वो कौन सा हमारा M2G, और वस्तु जाना कहाँ चाहती है, नीचे। अब लिखते हैं इसकी इक्वेशन। तो अब देखो दो बल आ गए ना, अभी तक तो एक एक ही आ रहा था, अभी दो आ गए, देखो इसी की दिशा में कौन कौन से, M2G plus T2, T1 कहाँ लग रहा है, उल्टा, और ये बराबर M2A, ये कुल बल आ गया, और कुल बल किसके बराबर है, इसका द्रव्यमान गुणा त्वरण के। ठीक है, ये आ गया हमारी सेकेंड इक्वेशन। इसको थोड़ा हम ऊपर लिख देते हैं। हम्म, ये आ गया हमारी द्वितीय समीकरण। तो आई होप इतना आपको समझ आया होगा। तो ये पहली आ गई, दूसरी आ गई। बस दूसरे में एक चीज याद रखना है, एक तो ऊपर की तरफ लग रहा है तनाव बल, एक नीचे लग रहा है, और एक गुरुत्वाकर्षण बल उसको नीचे खींच रहा है। ठीक है, अब तीसरे वाले पे देखो, इस पे वापस वही केस, टी टू पर खींचने की कोशिश कर रहा है, एम थ्री जी नीचे, और कुल जो त्वरण है वो कहाँ आएगा, नीचे। ठीक है, चलो तो देखते हैं इसको भी, थर्ड वाले के लिए देखते हैं। एम थ्री, तो ये हो गया हमारे पास एम थ्री जी नीचे, टी टू ऊपर, और वस्तु जाना कहाँ चाहती है, नीचे। तो देखो इक्वेशन लिख दो, इसकी दिशा में कौन कौन से बल हैं, M three G minus T two बराबर एम थ्री ए, ये हो गई इसकी समीकरण। ठीक है ना, ये थर्ड समीकरण। हम मत सोचना मेरे से कि मैं आप लोगों के लिए तीन इक्वेशन सॉल्व करूंगा, तीन इक्वेशन हमारे पास आ गई है, आपको इसको खुद, मैं, मैं आपको नहीं कह रहा सॉल्व करने के लिए, प्रॉब्लम होगी तो हम करेंगे, बाकी हमने तीन समीकरण तो बना लिए। तो आप लोगों के लिए इसके ऊपर एक छोटा सा क्वेश्चन होमवर्क में डाल देते हैं, देखो तो बहुत आसान सा प्रश्न है। एक बार मैं फिर आपको बता देता हूं कि हमने क्या किया, क्योंकि मुझे लग रहा है कि कई बच्चों को कंफ्यूजन आने वाली है। देखो ये ऊपर जा रहा था, ये दोनों नीचे आ रहे थे, क्योंकि दो अलग अलग रस्सी है ना, ये अलग रस्सी है और ये अलग रस्सी है, तो दोनों में जो तनाव बल होगा ना वो भी क्या होगा, अलग अलग होगा। तो यहाँ पे तनाव बल हमने क्या मान लिया, टी वन, और यहाँ पे मान लिया टी टू। आपको कोई कह नहीं रहा कि टी वन टी टू मानो, टी और टी डैश मान लो, टी थ्री टी फोर मान लो, T five T three T six मान लो, कौन मना कर रहा है, कोई कुछ बोलने वाला नहीं है। तो यहाँ पे टी वन माना और यहाँ पे टी टू। अब जैसे वस्तु है, इस पे क्या क्या लग रहा था, गुरुत्वाकर्षण नीचे, तनाव बल ऊपर।
इसमें आ, ये जा कहाँ रही थी ऊपर, इसमें इसमें देखो एक तो तनाव बल ऊपर खींच रहा है इसको टी वन, एक तनाव बल नीचे खींच रहा है टी टू कि भाई मेरे साथ आ जा नीचे, और एक गुरुत्वाकर्षण बल भी बोल रहा है कि मेरे साथ आ जा नीचे, और ये जा खाना जहां जाना कहाँ चाहती थी नीचे। तो ये हो गया हमारे पास ए इसका। एम थ्री आसान था क्योंकि टी टू उसको ऊपर खींच रहा था, एम टू जी नीचे और वस्तु जा कर रही है नीचे, जैसे पहले था ना, बस फर्स्ट वाले केस में थर्ड ब्लॉक अपन ने और बीच में घुसेड़ दिया। ठीक है, तीन इक्वेशन बन गई है और उसको हम सॉल्व करके निकाल सकते हैं। तो आपका होमवर्क, मान लो यही सिस्टम है, जो हमारी पुली है वो घर्षणहीन है, तो मान लो ये मैंने आपको दिया एक किलो, मान लो ये आपका दो किलो और ये आपका तीन किलो। ठीक है, और आपको जी का मान वही लेना है दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो आपको क्या निकालना है, टी वन, टी टू और त्वरण। ठीक है, तीन चीजें आपको निकालनी है, जैसे हमने निकाली। इक्वेशन निकाल लोगे ना बहुत इजीली हो जाएगा, सच बता रहा हूँ बहुत इजीली हो जाएगा। चलो, तो ये दो होमवर्क मैंने आप लोगों को दिए हैं। बाकी कुछ और भी हमारे पास टॉपिक्स बचे हैं, जैसे कि ये ये खतरनाक सा सिस्टम आपको दिख रहा होगा, जितना खतरनाक दिख रहा है इतना नहीं है, थोड़ा समझेंगे तो आसानी से हो जाएगा। इसको अपन नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। इसके अलावा इस तरीके की भी हम सिस्टम्स देखेंगे कि भाई हम इसको खींचते हैं, जिस दो सिस्टम अगर आपस में जुड़े हुए हों उनको अगर हम खींचें तो उसके ऊपर तना बल वगैरह कैसे निकालते हैं। एक ये वाला भी सिस्टम देखेंगे। तो इस तरीके के क्वेश्चन अपन देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। इस क्लास के लिए थैंक यू, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ, और साथ के साथ एक चीज ध्यान रखनी है क्या कि जो होमवर्क दिया ना वो करके लाना है। जो हो जाए तो अच्छी बात है, कमेंट कर देना, और कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट जरूर कर देना। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक और शेयर जरूर करना। Thank you for watching this video.